रोट्री क्लब की सयोग से 17 वर्ष्य बालिका की जान बच गई बच्ची द्वारा अपने ही बाल खाने की वज़े से पेट में बहुत बड़ा और छोटी आथ में बड़ी रुकावट बन गया था जिसने रोट्री क्लब देहरदून सेंटरल जीजी आईसी और क्रिष्णा मेडिकल सेंटर के सयोग से 17 साल की बालिका की जान बचा ली गई यही नहीं बालिका की मान से किस्तती सुधार ने सहित आगे का जिम्मा भी क्लब ने लिया है जानकारी अनुसार रोट्री क्लब देहरदून सेंटरल के प्रधान रोहिद गुपता ने बताया कि जीजी आईसी राजपुर रोड की प्रिंसिपल प्रेमरता बोड़ाई ने कॉल कर बताया था कि उनके यहां एक छात्रा बिमार है जो कि लंबे समय से स्कूल नहीं आ रह जिसके बाद डॉक्टर से धान्त खन्ना ने बताया कि बालिका की तुरंद सरजरी नहीं हुई तो इसकी जान बचाना मुश्किल होगा अंदाजन खर्चा हमको एक लाख रुपे बताया गया वहीं सिटी स्कैन में पेशिंट की दो जगा पेट में बहुत बड़ा और छोटी आंत में जो रुकावट बनी हुई थी उसके बाद कृष्णा को मेडिकल सेंटर में रेफर कर दिया गया वहीं पेशिंट को देखने के बाद बता चला कि उसे टाइको बज़ार नाम की बिमारी है इसमें जो पेशिंट मांसी ग्रूप से स्टेबल नहीं होते ये अपने ही बाल खाने लगते हैं सिटी स्कैन में सामने आया कि पेशिंट के पेट में 12 x 6 cm बालों का गुच्छा और आंदों में 8 x 4 cm का गुच्छा फसा हुआ था जब उसने दर्ड बताना शुरूर करा तो उसने अपनी अध्यापक को बताया कि जी में को ऐसा ऐसा दर्ड हो रहा है अध्यापक ने तुरंद की रोटरी वालों को संबर कर और आगे की फिर ये पूरी प्रक्रिया चली जब बच्ची हमारे पास आई थी तो उसकी दिल की दर्कन बहुत जादा बड़ी भी थी एक सो साथ एक सो सब्तर दिल की दर्कन चल ली थी टेजाब इंट्रक्शन की रूप में पूरे शरीव में फैला वाता ऐसे में बच्ची को ऑपरेट करते सामें भी बच्ची की ऑन टेबल जैसे डेथ ऑन टेबल का जाता है वो होने के इसकी वज़ा से पेशेंट का पेट फूल रहा था और इंग्जेक्शन पूरे शरीर में फैल रहा था हाला कि ऑपरेट करने के लिए बालिका की इस्तिती सही नहीं थी और उसके दिल की धड़कन तेज थी और ऑपरेशन करते हुए भी बालिका की जान को खत्रा था जब डॉक्तर ने बोला अगर सर्जरी नहीं हुई तो बच्चे की जान चली जाएगी ऐसे में हमारे जितने सीनियर मेंबर हैं उनको ये बात गवाल नहीं हुई कि हम पैसे के लेते पैसे के चलते बच्चे को मलने के लिए छोड़ दे तम हमने पैसा इखटा किया और कि हम बच्चे का उपरेशन करवा हुई आपरेशन के बाद हमने प्रेस कांफरिंस नहीं बूले हम चाहते थे कि बच्चे की जान जब पूरी तरह सुरक्षित हो जाएगा जब डॉक्तर हमें कहते हैं कि बच्चे की जान को अब कोई खतरा नहीं है जब बच्चा ICU से निकल करके जनरल बॉर्ड में आ जाए आज जो लड़की है शुभी वो जूस पी रही है वो पैदल चल रही है उसके मोशन पास हो रहे है और भविश्य में उसकी सेहत के सही रहने के पूरे के पूरे नुमान लेकिन बिमारी बहुत फैल जाने के कारण अगर ओपरे नहीं करते तो बालों का गुच्छा वहां फसे रहने से बालिका की जान पर खत्रा हो जाता जिसके लिए डॉक्टरों ने जान बचाने का रिस्क लिया और ओपरेशन के बाद बालिका को तीन से चार दिन आईसीउ में रखा नतीजन बालिका की जान बज गई और अब वह स्टेवल है ब्यूरो रिपोर्ट समय साक्षे